आज कल एक नई बिमारी देखने को मिल रही है। मैं देश में कहीं भी जाता हूँ, उत्तर में, दक्षिड में, नौर्थिस में, पिछले नव वर्सों में हुए विकास की चर्चा करता हूँ, तो कुछ लोगों को बहुत परिशानी हो जाती है। ये नई बिमारी है, वो शिकायत करते हैं कि दसवकों तक उन्होंने भी देश पर राज किया है, उन्हें क्रेडिट को नहीं मिलता। क्रेडिट के भूखे लोगों और जनता पर राज करने की भावना ने देश का बहुत अहीत किया है। अरे जनता तो जनार्दन का रूप होती है। इश्वर का रूप होती है। पहले वाले क्रेडिट के भूखे थे। इसलिए नौर्थ इस्ट उन्हें दूर लगता था। एक पराये पन का भाव उन्होंने प्यादा कर दिया था। हम तो सेवा भाव से, आपके सेवक होने की भावना से, समर्पन भाव से आपकी सेवा करते रहते हैं। इसलिए नौर्थ इस्ट हमें दूर भी नहीं लगता और अपने पन का भाव भी कभी भी कम नहीं होता है। मुझे खुशी है कि आज नौर्थ इस्ट में लोगों ने विकास की बागडोर आगे बढ़ कर खुद संभाल ली है। वो नौर्थ इस्ट के विकास से भारत के विकास के मंत्र को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। विकास के इस नए अंदुलन में केंद्र सरकार एक दोस्त बनकर, एक सेवक बनकर, एक साथी बनकर सभी रज्जों के साथ काम कर रही है। आज का ये आयोजन भी इसी का एक जीता जाकता उदारण है। साथियों, दसकों तक हमारा पुर्वोत्तर कई और चुनोत्रियों से जूजता रहा है। जब किसी सेक्टर में परिवारबाद, छेत्रबाद, ब्रस्टाचार और अस्थीरता की राजनिती हावी होती है, तब विकात होना असंभव हो जाता है। और यही हमारे हेल्थ केर सिस्टिम के साथ हुआ, दिल्ली में जो एम्स हैं, वो पचास के दसक में बना था। देश के कौने कौने से लोग आकर दिल्ली एम्स में हिलाज कराते थे। लेकिन दसकों तक किसी ने ये नहीं सोचा कि देश के दूसरे हिस्सों में भी एम्स खोलने चाहिए। अटल जी की जब सरकार थी, तो उन्होंने पहली बार इसके लिए पच्प्रयास शुरू किये थे। लेकिन उनकी सरकार जाने के बाद फिर सब शबता ठप पड़ गया। जो एम्स खोले भी गए, वहाँ व्यवस्ताएं खस्ता हाल ही रही। 2014 के बार हमने सारी कमियों को दूर किया। हमने बीते वर्षों में 15 नए एंद पर काम शुरू किया। 15 इन में से अगी अधिकतर में इलाज और पढ़ाई दोनों सुविदा शुरू हो चुकी है। एंद गुवाटी भी इस बात का उदारण है कि हमारी सरकार जो संकल्प लेती है उसे सिद्ध करके भी दिखाती है। यह असम की जनता का प्यार है जो मुझे बार बार यहां खींच के लिए आता है। शिला न्यास के समय भी आपके प्यार ने मुझे यहां बुला लिया और आज लोकारपन के समय भी आपका प्यार बढ़ चड़ करके और वो भी बिहू के पवित्र समय यहां मुझे आने का आउसर मिल गया। यह आपका प्यार ही है।